अंग्रेजी शराब के साथ धंदेबास को जीरपी ने किया गिरफता वियार में पूर्न रूप से शराब बंदी कानून को लेकर शक्ति से पालन कराने के लिए राज किये रेल पुलिस के अलावे आर्पिय पुलिस ने कमर कसना शुरू कर दिया है इस दौरान आज अहले सुबा रेलवे परीसर में सगन चेकिंग अभियान के दौरान शक्यादार परेके युवको रंगे हाथो शराब के साथ धर दबोचा इस बात की जानकारी मीडिया को देते वे थाना देख्ष सतेंद्र प्रशाद सिंग ने बताया कि नगर थाना चेकर के डलेल गंज निवासी शंकर सिंग के तीस वर्शे पुत्र दिलिप कुमार अपने कमर में कसकर पडोसी राज्य वारा नसी से 30 पीस ब्लैक डॉग नामक एक सास्य में अंग्रेजी सराबले कर जा रहा था इसकी सूचना मिलते ही इस्टेशन परीशर के पार्किंग से धर दबोचा गया इस दौरान उन्होंने कहा कि वरियर पतादिकारियों के निर्देश पर लगतार शराब माफियों पर नकेल कशने के लिए जियारपी और आर पीएफ पुलिस की पैनी नजर है ताकि शराब माफियों के हर मंसे को नाकाम किया जा सके रहतार से आरपी भारत के लिए कैमरा परसन आदित दिराज के साथ रोहेतर सिंग की रिपोर्ट सासाराम रिल्वे स्टेशन पर जियारपी को बड़ी सफलका मिली है क्या पुरी मामला है सर मामला थी कि आज दिनायम के 24 साथ 2022 को मुझे गुप सुचना मिली कि एक बेटी जो साथ मैट और लाल गमशी लिये हुए है और मतलब इनके कमर में साभ है सरक के दहार पर आरपी एफ जी आरपी के टीम लगाया गया जी आरपी के टीम हमारे डिल्वे स्टेशन सासाराम और आरपी एफ के टीम कहां पार्किंग में लगाये थे सरक के दहार पर लाल गमशी लिये थे उनको हम चेक किये चेकिंग के करम में उनके कमल से 30 पीस बलाइक टोग 180 मेल का स्राव बरामद हुआ नाम पता उनके कुछने पर उनका नाम दिलीप कमार उम्र 26 वरस पिता संकर सिंग साकिन दलेल गंज ठाना नगर सासाराम जिला रुखतास के हैं उनको गरतार का ठाना लाया गया है और मतलब की अगरिन करवाई की जाली है सक हुआ था कि इनके पास एक और व्यक्ति अप्ला रंके राकत था जो अपने हम आर्पी एफ और जी आर्पी का स्वयोग से अभी भी लगाये हुए हैं कि हरपी एफ जी आर्पी के हाँ से कभी भी मतलब की रेलेवेस्टेजन सासार हम से सराब लेकर बाहर न निकल तके क्योंकि हमारे बरिये पुलिस पाधिकारी महोदय का सक्त निर्देश है ये सार्पी साब का सक्त निर्देश है हमारे कमांडेंट साब का सक्त निर्देश है कि किसी भी हाल में सराब व्योसाईयों से स्तास्वंगत नहीं राना है उनको हर हाल में हमारी कीम पकड़ेगी और उन पर हम अगरिन करवाई करेंगे